गुड आफ्टरनून बच्चों तो कैसे हो तुम लोग आज हम लोग बच्चों एक नया टॉपिक कहो कहो तो फिलिक्स की पहली टॉपिक जो है वो वैक्टर्स लोग स्टार्ट कर रहे हैं देखो अभी तक हमने बेसिक मैथेमेटिक्स में धेर सारी चीजे पढ़ी आप उन लेक्चर्स को बहुत केरफुली देखना ठीक है ना क्योंकि आप जब फिलिक्स के चैप्टर्स में आओगे तब तुम्हें समझ में आएगा कि वो कितना इंपॉर्टेंट चीज आपको ठीक है ना वैक्टर को हिंदी में हम लोग सदिस बूलते हैं अब सवाल है कि हमेशा की तरह मैं आपको पहले ये बताता हूँ कि हम लोग कोई चैप्टर पढ़ते क्यों है क्योंकि बिना इस बात की जानकारी हुए कि किसी चैप्टर को क्यों पढ़ना चाहिए आपको क्या हाँ था कि फिजिकल क्वांटिटी होता है फिजिकल क्वांटिटी हिंदी में बोले तो बहुत तक रासी फिजिकल क्वांटिटी है ना क्या होता है बच्चों फिजिकल क्वांटिटी बहुत तक रासी अब ये फिजिकल क्वांटिटी जैसे कि देख लो क्या क्या हो स मास वेलोसिटी और पताओ एनर्जी है ना फोर्स हो गया आपका बल मास हो गया द्रब्यमान वेलोसिटी वेग और एनर्जी हो गई उड़ जा अब ये सारी फिस्कल कॉंटिटी फिस्कल कॉंटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए दर्साने के लिए क्या क्या चाहिए तो जैसे मान लो फोर्स है बल है तो बल में क्या क्या होना चाहिए तो पहली बात कि कितना बल लगेगा ये बात बताना ज़री है कि कोई पुछेगा कितना बल लगेगा, कितना फोर्स लगेगा, है न, तो एक चीज है कि मान लो तुमने कहा 10 न्यूटन फोर्स लगेगा, तो जैसे मान लो कि तुम्हें ये कहना है कि मुझे रोटियां खानी है, तो कि बल रोटियां खानी है, इससे ये information complete नहीं होता है, You have to say कि आपका कितनी रोटिया खानी है, चार रोटी खानी है, पांच खानी है, छे खानी है, तो ये जो चार, पांच, छे जो हुआ न, इसको बच्चों बोलते हैं magnitude, तो आपका फोर्स मान लो किसी के उपर हमने 10 लगाया, तो खाली 10 बोलने से तो नहीं होगा, तो फोर्स क एक unit भी होती है, तो हम लोग एक chapter unit और dimension भी पढ़ेंगे, ठीक है न, आगे हम लोग का chapter होगा, unit and dimension, छोटा सा chapter है, तो वेक्टर्स के बाद वो हम लोग का आएगा, ठीक है, छोटा सा chapter हो पढ़ा नहीं है, उसमें लोग बताएगे कि quantity की unit क्या होती है, उसका dimension क्या होता है, तभी उसको लेके आप headache मतलो, अभी ध्यान दो यहां पर, तो force हो गया, magnitude हो गया 10, और चुकि यह force है, अगर यह force रोटिया होती, तो लिखते 10 रोटिया, अगर यह force बनाना होता, तो लिखते 10 बनाना, mango होता तो 10 mango, लेकिन यह force है, तो force का जो है, वो पहचान होता है newton से, तो यह क्या हो गया, 10 newton, ठीक, जैसे mass है, mass का मतलब है कि कोई body कितना भारी है, उसमें कितना द्रविमान है, तो पहले कितना द्रविमान है, तो मानलो कोई 60 का है, तो खाली 60 लिखने से काम नहीं होगा, 60 kg, clear, तो यह देखो, यह जो मैं board पे लिख रहा हूँ, यह इसको ब तो देखो, force की magnitude होगे ही 10 newton, mass की magnitude होगे ही 60 kg, मानलो, example के लिए mass कुछ भी हो सकता है, इसी तरीके से बच्चों, velocity मानलो, कोई body है, तो हम लोगो बोलते हैं, वो 5 meter per second से जा रहा है, तो this is magnitude, energy है, उर्जा है, किसी के पास अगर energy है, 30 joule, तो लिख दिया हमने 30 joule, clear, क्या physical quantity का जो परिचे है, introduction है, इससे complete हो गया, क्या इससे ये complete हो गया, सुछते हैं, कि आकिर physical quantity में क्या सिर्फ magnitude से उसका परिचे हो जाएगा, magnitude, इसको क्या बोलेंगे, बच्चों, magnitude, परिमान, तो क्या physical quantity में सिर्फ magnitude से परिचय हो जाएगा सोचते हैं जब हम सोचना शुरू किये तो हमको इसका आंसर मिला कि येस कभी कभी किसी किसी physical quantity के लिए magnitude ही उसका पूरा परिचय है magnitude ही परिमान ही उसका पूरा परिचय है और कुछ बताने की ज़र्वत नहीं है जैसे तुमसे मैं पूछू कि तुम्हारा वेट कितना है तो तुम बोलोगे कि वेट सर मेरा 50 kg है मास मेरा 50 kg है तो बस हो गया काम खत्म अब 50 kg में तुम और कुछ information नहीं चाहिए तुमको तो मास जैसे physical quantity को सिर्फ और सिर्फ magnitude से उसकी परिचय है उसका introduction complete हो गया लेकिन अब force के बारे में सोचते हैं अगर मैंने तुमको बोला कि यार मैं तुम्हारे उपर 10 newton का force लगाऊंगा तुमको मैंने क्या बोला तुम्हारे उपर 10 newton का force लगाऊंगा तुम्हारे दिमाग में बात आएगी कि येस सर आप 10 newton का force तो लगाऊंगे लेकिन एप चीज सोचो कि क्या 10 newton का force लगाऊंगे इससे ये complete हो गया information तो जवाब आ रहा है no कुछ और चाहिए क्या चाहिए तो ये चाहिए कि सरा force किधर लगाएंगे force कौन से direction में लगाएंगे north में लगाएंगे south में लगाएंगे upward लगाएंगे downward लगाएंगे उपर नीचे तो मतलब कि तुम्हे magnitude के साथ force के case में you need direction आपको direction भी चाहिए दिशाद चाहिए उसके साथ जैसे ये चीज आपको velocity में भी महसूस होगा मैं बोलूगा कि यार तुम 5 meter per second से जा दे हो या कोई कार 60 km per hour से जा दे गया तो क्या ये information complete है जवाब है दो 60 km per hour ठीक है उसका magnitude हो गया परिमान हो गया लेकिन वो 60 km per hour से वो कार किधर जा रही है ये तो बताना होगा भाई लोग तो कहने का मतलब ये हुआ कि यहाँ पर कुछ quantity है in that we need direction हमें क्या चाहिए होता बच्चों direction भी चाहिए होता है displacement की बात कर लो विस्थापन अगर मैं बोलू कि यार मैं कल 60 km तक चला गया अब तुम खुद सोचो 60 km किधर गया नौर्थ गया साथ गया उपर गया नीचे गया क्या ये बताने की ज़रुद है या नहीं है तो बच्चों ज़रुद है तो physical quantity में इसका मतलब magnitude के साथ साथ direction भी चाहिए लेकिन अब direction पे मैंने लगा दिया direction मैं इसे short form में लिख दूँ देखो ये समझ ना D I E R R N लिख दूँआ तो मैं तुम समझ जाया करना कि मैंने direction लिखा है ठीक है ने short form है अब इस पे मैंने star mark कर दिया क्यों star यहां star mark नहीं किया यहां star mark किया क्यों किया बच्चे तो इसलिए किया कि इसलिए है may be oblique may not be मतलब कि magnitude तो होगा ही होगा साड़े physical quantity में magnitude तो होगा ही होगा लेकिन जहां तक रही बात direction की तो direction हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है जैसे force 10 newton तो इसमें direction होगा mass 60 kg direction नहीं होगा velocity 5 meter per second direction होगा energy 30 joule अब कुछ सोचो energy में क्या चाहिए तुम जब बोलते होगा मैं बहुत energetic हूँ तो मेरा क्या question होगा तुम बहुत energetic उत्तर की ओर हो या दक्षिन की ओर हो यह तो भकवास वाली बात हो जाएगी अरे यार energetic हो तो हो सही बात है ना तो energy है तो है we don't need information about its direction तो इसमें energy में direction नहीं चाहिए तो करने का मतलब है कि कुछ quantity में magnitude और direction दोनों चाहिए कुछ quantity में सिर्फ magnitude ही चाहिए लेकिन magnitude सब में चाहिए भाई लोग अच्छा एक और लिख दते है displacement में लिख दते है चुकि बात इसकी हुई है ऐसे धेर सारी quantity है displacement तो displacement में मालो 15 मीटर तो direction चाहिए कि नहीं चाहिए चाहिए तो सवाम था है कि ये हो गया जिसका मतलब physics में मिलने वाले quantities में physics में जितने भी quantity होगी बहुतिक रासिया होगी उसमें ये दो दो character में magnitude के bracket में लिख देते हैं बस्क भी magnitude का तो परिशय होना चाहिए और direction हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है तो अब जहां से scientist के दिमाग में आया कि ये काम करते हैं कुछ हम लोग ना तो एक physical अगर ये criteria अलग अलग है तो इनको ना classify करते हैं वरगी करित कर देते हैं clear लेकिन किसी के पास direction है किसी के पास नहीं है तो ठीक है क्या दिक्कत है इसमें इसको classify करने की क्या जरुत पर गई scientist को मांदो direction है force के पास है इसके पास नहीं है इससे कोई क्या कुछ फर्क पढ़ता है तो इसका जवाल है बच्चे कि ये मजबूरी हो गया scientist के लिए कि इनको classify करना पढ़ा क्योंकि किसी के पास direction है और किसी के पास direction नहीं है ये सिर्फ एक information नहीं है बलकि direction होना और direction नहीं होने से एक भारी फर्क पढ़ने लगा एक बहुत बड़ा इनके बीच में बदलाव आने लगा आई बास समझ में तो कोगे वो कौन सी बदलाव है दोनों में एक बहुत बड़ा difference आ गया इसलिए scientist को मजबूर होके इन quantities को दो पार्ट में classify करना पढ़ा एक तीसा पार्ट रिक्त हो चोटा सा है वो भी मैं बताऊंगा आपको तो आप ये समझो कि ये तो पहले समझो कि quantities की ये character है और ये character के बाद scientist क्यों मजबूर हो गए इनको दो पार्ट में बाटने से वो भी अब हम लोग को समझना होगा आखी direction आने से सिर्फ क्या एक information में extra चीज़ आया या सचमुच ये किसी चीपे परभाव डाला तो इसका जवाब है इन direction आने से सचमुच में किसी चीपे परभाव परा अब वो क्या परभाव है वो क्या effect है वो अब लोग सीखेंगे ठीक है तो पहले थोड़ लिख लो इसको फिर लो बात करते हैं तो दोस्तों अब सवाल ये है कि आखिर साइंटिस्ट क्यों मजबूर हुए कि एक classification की जड़ोत है हमें देखो दिक्कत क्या आई पुच्छे कि जब physics में या किसी जगह पे भी हम लोग mathematical operations करते हैं जैसे मान लो कि तुम्हारे पास एक टोक्री है मान लो एक glass है ठीक है उसमें कोई liquid है 4 kg और एक बड़ा सा glass container है उसमें आपका है 6 kg अगर इसको इसमें डाल देंगे यानि M1 यह mass है बच्चे यह mass है बच्चे तो कोई पुछे कि इसको अगर इसमें उडेल देंगे तो final जो हमारा बड़े वाले glass में जो liquid की मात्रा मिलेगे तो वो कितनी मिलेगे तो दोस्त जो सोच के देखो कि अगर इस liquid को इसमें डाल दोगे तो 4 kg और 6 kg तो यह जो net mass है क्या इसके लिए तुम्हें कोई बहुत बड़ा rocket science की ज़वरत है क्या कोई बहुत कठीन question पूछा हमने तो कहोंगे सर यह तो मैंने पढ़ा है प्रीक्लासेज में नौल स्टैंडर वन में या इवेन उससे भी पहले तुमने सीख लिया होगा कि इसको सर अगर कर देंगे और 4 प्लस 6 जो होगा वो 10 kg हो जाएगा तो देखो कितना बढ़िया है तो बहुत सिंपल तरीके से तुमने क्या कर दिया कि 4 kg में 6 kg को आड़ करके 10 kg कर दिया यह एक एक सिंपल अलजेबिक रूल बोलते हैं जो तुमने पहले से सीख रखा है प्लस करना इवेन माइनस करना माँ लोगे रिक काम करते है एक कंटेनर में आपका 12 kg है टोटल इसमें से अगर वाटर लीक कर गया 3 kg आपने इससे निकाल दिया तो वाट विल भी दर फाइनल मास तो सीधी सी बात को होगे कि 12 kg में से 3 kg अगर हमने बाहर कर लिया तो 12 kg में से 3 kg हम लोग सब्ट्राइट कर देगे we will have 9 kg तो क्या इसके लिए कोई बहुत बड़े साइंस की जवरत है क्या? नहीं है तो इसका मतलब यह हुआ कि मास को एड करना या मास को सब्ट्राइक करना इसको मास को एड या सब्ट्राइक करने के लिए बहुत कोई कठिन कॉंसेप्ट की जवरत नहीं है क्या ये चीज बाकी कॉंटिटीज के साथ है सोच के देखो तो जैसे हमने सोचना शुरू किया मास के बाद इसको कुछ लिखना नहीं है मैं समझा रहा हूँ आपको मास के बाद अगर ये बाद हमने एनर्जी के लिए की ठीक है ना एनर्जी के लिए की तो एनर्जी के लिए की तो मालो कहीं पे 8 जूल एनर्जी है है ना और किसी और बाड़ी के पास 6 जूल एनर्जी और आपने दे दिया तो उसके पास टोटल एनरजी कितनी हो गई तो आप कोगे सर ये बहुत आसान है 14 जू यू आर करेक्ट आप एक दम सही हो ये भी सही है आपका सोचो कितना आराम से काम चलता है फिर तुमने कहा कि सर कुछ और एजांबल बदाईए तो और एजांबल देते हैं आपको हमने मान लो कि किसी र आपके लूंवेंट्र लोट किलो मिटर 12 इसका मतलब कि डिस्तेंस है कि याक्तव करो को है डिस्टेंस इसप्हाइड तो या दिस्तेंस अपने और आपको बच्चे क्लम चんな अ अपना एक और लेते हैं एकजाम्पल माँदो किसी बॉड़ी पे 6 कूलम चार्ज है प्लस 6 कूलम कूलम समझते हो चार्ज की यूनिट होती है आवेश इसको हिंदी में बोलते बॉड़ी के उपर चार्ज है कितना चार्ज है 6 कूलम अगर इसको आपने 4 कूलम और आड़ कर द सारा quantity अगर सारे quantity इस तरीके से ही add किये जाएं इस तरीके से ही subtract किये जाएं फिर तो बल्ले बल्ले थी फिर तो मैं कुछ चाहिए ही नहीं था भाई लेकिन मामला अब गंभीर होने वाला है तो समझना अगर सबकुछ ऐसे ही चलता रहे आडाम से addition, आडाम से subtraction चलता रहे, then we don't need this chapter, इस chapter की जड़ोती नहीं पड़ती बच्चे, अगर सब कुछ ऐसा चलता हुआ रहता तो, तो फिर तुमारे दिमाग में आएगी, कि ये बदमासी किस chapter ने की, sorry, कौन से quantity ने की, तो उस बदमास quantity को मैं आपके सामने ला रहा हूं जिसकी वज़ा से आपको ये chapter पढ़ने पर मजबूर होना पड़ा, ठीक है न, चलो, तबी तक हमने क्या देखा, कौन हमारा सीधा साधा प्यारा quantity है, mass, force, sorry, mass, distance, charge, ये सब बहुत प्यारा और आराम से जुड़ने वाला quantity है, इसमें मज़ा आ गया हम लोगो, अब हम उन quantities क पुलाते हैं, जो हमारी बात नहीं मानता है, और देखो, अब ये आपके सामने आते हैं, तो अब बात करेंगे हम लोग, उस quantity की, जो हम लोग की बात नहीं सुनता है, अब देखो, एक body है, इसके उपर दो force लग रहे हैं, कितने force, दो force, एक लग रहा है 6 newton का, और दूसरा लग रहा है 8 newton का, 6 newton, 8 newton, तो किसी ने पूछा तुम से net force कितना हुआ, तो अगर तुमने अपने भोले-भाले thought के साथ, सोच के साथ, इसका answer कर दिया, सर ये तो बहुत easy है, 6 newton, 8 newton, equals to 40 newton, आपने बता लिया, क्योंकि आपकी आदत है, कि भाई, net का मतलब है, जोड देना, तो हमने add कर दिया, 6 newton, 8 newton, equal to 14 newton, लेकिन हम लोग बहुत बड़ी गलती कर चुके है, और ये जो गलती है, वो यहाँ से एक नए chapter को, एक नए concept को जम दे देगी, क्योंकि क्या गलती की है सर, हम लोग तो आजामते हैं, 6 plus 8, 14 होगा, तो दोस्त, अब देखो, कहा कहा mistake होगा, और क्या क्या होगा, पहली बात, कि जिस तरीके से पहले 6 kg, 8 kg लिखके हम लोग निस्सित हो जाते थे, और एड़ करके 14 kg करते थे, एक तो ये information ही satisfactory नहीं है, कि एक body पे 6 newton और 8 newton force लग रहा है, इस information is not sufficient, ये काफी नहीं है, आपको कुछ और जानना पड़ेगा, तो क्या जानना पड़ेगा बच्चों, तो हमें जानना पड़ेगा, what is the direction, डेडिक्शन जानना पड़ेगा, तो कहोगे सर क्यों, डेडिक्शन जानने से, एडिशन क क्या मतलब है, मतलब है, बहुत मतलब है, क्या मतलब है, तो देखो, इसका answer में लिखता हूँ, इसका answer 14 newton के बगल में लिखना चाहिए मेरे को, maybe, मतलब कि जो पहले मैं 6 kg और 8 kg का guarantee देता था कि 14 kg ही होगा, यहां बोलना पड़ेगा, 14 यानि 14 newton हो सकता है, we cannot guarantee कि यह होगा ही, हम लोग से बोल सकते हैं, कि 14 newton हो सकता है, तो कहों कि 14 newton हो सकता है, इसका मतलब कुछ और भी हो सकता होगा, of course, 10 newton भी हो सकता है, बड़ा अजीब है, 6 और 8 को add करके 10 हो जाएगा, कैसे होगा, 10 को छोड़ो, 6 और 8 को add करके 2 भी हो सकता है, तो सोचो, यह तो अजीब चीज चल ला है, 14 भी हो सकता है, 10 भी हो सकता है, 2 भी हो सकता है, और सुनो, यह तो भारी चक्कर आगया भाई, इसका मतलब है, कि force के case में, 6 और 8 को add करने पे, 6 और 8 को add करने पे, कुछ भी हो सकता है, 2, 6, 8, 9, 10, 11, 14, 12 भी हो सकता है, तो इसका मतलब है, इसका addition, हमारे उस mathematics को follow नहीं करना है, जो हमने बच्पन में सीखा है, और जिसको हम बोलते हैं, अलजेवरी के mathematics, simple, ordinary, गुना भाग, घटाद, जो जो सुमने सीखा है, addition, subtraction, जो तुमने, ordinary, सलहारम, जो जिस तरीके से में लोग add करते हैं, उस तरीके से कहीं न कहीं ये add नहीं हो रहा है, भाई, ऐसा क्यों हुआ, तो देखो यहाँ direction का factor है, अगर तुम खुद सोचो, अब तुमको मैं logically कुछ बताता हूँ, मान दो इस body पे F1, अब देखो ये arrow, क्योंकि force किसी न किसी direction में लगेगा, अच्छे ये जो डबबा बनाया ना मैंने इसको, तो मैं पहले भी बोल चुका हूँ, इसको block बोलते हैं, क्या बोलते हैं लग्चों, block, block ऐसे ही कोई body हो गया, तो मान दो इस पे F1 force लगा, और इस पे F2 force लगा, ये arrow का मतलब हो गया इस direction में, तो ये दोनों force देखो आगे ही लग रहा है, तो अगर दोनों मिलके आगे खीचेगा, तो इसका answer आएगा 14, ठीक है, अगर मान दो इसमें से F2 आगे लग रहा है, और F1 पीछे भी तो लग सकता है, एक आगे खीचेगा, दूसरा पीछे, तो उस case में इसका net force का answer आएगा, 2, ऐसा भी हो सकता है, कि F1 आगे लग रहा है, sorry, F2 आगे लग रहा है, F1 उपर लग रहा है, 90 degree के angle पे लग रहा है, तो इस case में आएगा 10, और बागी angles के लिए भी कुछ न कुछ value आएगा, जिसका मतलब तुम्हारे दिमाग में ये समझ में तुमको आ रहा है, कि सर इसमे direction आने से दिक्कत क्या हो गई, कि इसको normal तरीके से तुम add ही नहीं कर पा ले है, यहाँ पे हमको addition के लिए, यहाँ पे हमको addition के लिए कुछ और सीखना पड़ेगा, क्योंकि force हमारे normal algebra को, जिसको mass follow कर रहा था, force ने इंकार कर दिया, उसने कहा कि मेरे लिए एक नया addition बनाओ, सिर्फ addition ही क्यों, force बोलेगा मेरे लिए नया subtraction भी बनाओ, subtraction ही क्यों, कहेगा मेरे लिए multiplication भी बनाओ, तो इसका मतलब है कि force उन quantities में आ गया, जिसके पास magnitude भी है, और direction भी है, और साथ ही साथ यह आपके normal, ordinary algebra को follow करने से मना कर दिया, इसको सब कुछ अब इस पे slice चाहिए, इसको जोडने का भी तरीका अपना चाहिए, इसको घटाने का भी तरीका अपना चाहिए, multiply का भी तरीका अपना चाहिए, हाँ यहाँ division नहीं होता है, यह division के जाए कि हाँ तीस्वा चीज़ाएगा, resolution, बाद में बात करेंगे, तो इस तरीके से बच्चों, अब scientist मजबूर हो गए, अब उन्हें दो category बनानी पर गई, एक category जिसके पास magnitude है, और वो हमारे ordinary mathematics को follow करने के लिए राजी है, और एक दूसी category, जिसके पास magnitude है, direction है, लेकिन वो हमारे ordinary mathematics को follow नहीं कर रहा है, वो एक नया mathematics को follow करेगा, और बच्चे उस mathematics का नाम है, वैक्टोरियल mathematics, क्या नाम है, वैक्टोरियल mathematics, तो अब बताओ, अगर हम लोग वैक्टोरियल mathematics नहीं सिखेंगे, तो इन quantities को like force, velocity, acceleration, momentum, क्या इनको add कर पाएंगे, क्या इनको subtract कर पाएंगे, क्या इनको multiply कर पाएंगे, तो answer is of course not, तो अपने को क्या चाहिए, अपने को आप सीखना पड़ेगा, अपने को सीखना पड़ेगा, कि इनको हम कैसे add करें, क्या करें, नहीं करें, तो वहाँ से हमारा chapter जर्म लेगा, factors, अच्छा ये भी है, अब आगे मैं बताऊंगा, एक दो exception भी है, एक दो exceptional quantity भी है, जो magnitude भी है बेचारे के पास, direction भी है, बड़ तब भी वो ordinary को follow करने को तयार है, ऐसा एक दो है बस, लेकिन maximum इस बात को इंकार कर दिया भई, maximum ने इस बात को इंकार कर दिया, कि मैं follow नहीं करूंगा आपके ordinary mathematics को, तो इसका मतलब है, कि बच्चे, ये scientist ने कोई shock से, कोई मौज मस्ती के लिए, दो quantity को category में नहीं बाता, बलकि उनकी मजबूरी थी, क्योंकि ये quantities जो है, वो एक नया mathematics को follow करने के लिए तयार है, तो इसलिए बच्चो, अब समझो इस chapter का importance, अगर ये chapter आप नहीं पढ़ोगे, तो कभी भी force को पुरे physics में daily नहीं कर पाओगे, क्योंकि force हमें साथ दूसरे तरीके से ही add होता रहेगा, और आपको वो addition ही नहीं आता होगा, force दूसरे तरीके से subtract होता होगा, दूसरे तरीके से multiply होता होगा, तो अगर आप ये नहीं सीख पाओगे, तो physics तो फिर खत्ब, तो इसलिए ये chapter जिस तरीके से calculus वेड़ा important है, उससे कहीं ज़्यादा important है आपका vectors, clear हो गया, चलो, तो अब समझ मैं आप chapter क्यों होगा, तो अब हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं, हलागी पढ़ाई ही कर रहे हैं बच्चे, लेकिन अब हम लोग आ जाते हैं कि physical quantity को, scientist न उन्होंने उसको classify किया, कितने category में, in two category, one is vectors and दूसरे का नाम तुमने बच्चपन यानि 9th class में भी सुना होगा, Scalars, Vectors, Scalars, और एक तीसा quantity भी होता है, उसकी नहीं बात होगी, that is Tensors, लेकिन now हम लोग Tensors को categorize कर चुके हैं Scalars में, so we don't need detailed analysis of Tensors, okay, तो हम लोग को यहाँ पे सीखना Vectors, जिसको हिंदी में सदिसरासी बोलेंगे, and Scalars, अदिसरासी, तो हम लोग अब इसको start करना जा रहे हैं, तो बच्चों, अब यहाँ से देखते हैं कि physical quantity को, physical quantities, दो पार्ट में classify किये, कौन-कौन सा, Vectors, और दूसरा हो गया, Scalars, है न, तो scientist ने, यह दो quantity classify किया, Vector and Scalar, ठीक है, तो हम लोग का यह chapter नों को Vector ही पढ़ना है, Scalar तो आप जानते ही हो, Scalar के लिए Vector क्यों पढ़ना है भाई, तो Vector की mathematics सीखनी है, Vector किस तरीके से operate होता है, इसके लिए पूरी mathematics सीखनी है, किसके लिए Vectors के लिए, समझ गए न, तो हम लोग तो सबसे पहले Vectors पढ़ेंगे, ठीक है, तो Vectors पढ़ेंगे, तो Vectors में क्या पढ़ेंगे, Vectors में क्या सीखेंगे, तो सबसे पहले Vector का definition, तो पड़ी भासा, है न, तो Vectors का देखो, definition क्या होगा, तो तुमको पता तो चली गया है, कि Vectors are those quantity, Vector वह quantity है, जो magnitude भी रख रखती है अपने पास, और direction भी रखती है, क्या इससे काम चल जाएगा, क्या इसके लिए Vector का, Vector इस chapter को पढ़ रहे हैं, तो answer है नहीं, आपके बल ये बोल दोगे, कि Vector के पास magnitude होता है, और direction होता है, इसलिए इसको मने Vector बोल दिया, wrong हो जाएगा, नहीं, तो कम से कम incomplete ज और साथ ही साथ direction है, और वो Vectorial Mathematics को follow करता है, किसको follow करता है, Vectorial Mathematics को, Algebraic Mathematics को follow नहीं करता है, इसी को तुम बुक में देखते होगे, कि लिखा हुआ रहता होगा, ट्राइंगल, है ना, ट्राइंगल, law of addition, तो तुम सोस्ते हों कि अच्छे ये क्या होगा, तो वो जो Vectorial Mathematics हम पढ़ेंगे, जहां से सुनना, जो हम लोग Vectorial Mathematics पढ़ेंगे, तो उसी Vectorial Mathematics, वही जो आपका Vectorial Mathematics है, उसी का एक addition वाले law का नाम है, ट्राइंगल law, फिर सी तरीके से subtraction होता है, तो आप चाहों तो ये बोलो कि Vector वह quantity है, जो ट्राइंगल law of addition को follow करें, या आप इससे अच्छा टर्म बोल दो कि Vectorial Mathematics को follow करें, जिसमें ट्राइंगल law भी आ जाएगा, clear है, तो Vector की जो definition है, वो क्या होगी, वो हमनों लिखते हैं, तो देखो, Vector's are, Vector's are those physical quantity which have magnitude as well as which have magnitude as well as direction, जिसके पास magnitude हो और साफी साथ direction हो, क्या stop हो जाएं, नहीं बच्चे, आगे भी लिखना पड़ेगा, and, full stop, and, they must follow, they must follow, Vectorial, Vectorial Mathematics, Vectorial Mathematics, जिसमें, example के लिए आप लिख सकते हो, bracket में, triangle, law of addition, बच्चे, इसको अभी तुरत समझने का ट्राइग, मत करना, कि what is this, यही तुम दो सीखेंगे यहाँ पर, अब यह बस आप यह समझो, Vector's are those physical quantity, which have magnitude as well as direction, and they must follow Vectorial Mathematics, example के लिए क्या होगे आपका, triangle law of addition, और अगर कोई कहें कि ऐसे quantity की, example दो, list बनाओ, कोगे बहुत आराम से बना सकते, example, ठीक है, ऐसे कौन कोई से example, धेर सारे, तो आज ही हमने discuss कर लिये, like, force, और क्या, acceleration, और क्या, velocity, और क्या, displacement, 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 momentum, बच्चों धेर सारी quantity हैं, ये सारे vectors हैं, ठीक है न, और भी हमनों लिख सकते हैं, मर्जी है अपना, टॉर्क, टॉर्क, एंगुलर मुमेंटम, इसमें से बहुत सारे चीज़ों को आप नहीं जानते होगे, एंगुलर मुमेंटम, electric field, electric field, dipole moment, तो बच्चों ये examples होगे, तो अभी example को आपको याद करने का ज़रुत नहीं है, अपने को ये देखना है कि इसके पास magnitude है और क्या है direction, और इससे भी बड़ी बात क्या है, they must follow vectorial mathematics, तो ये तो definition होगे, बिल्कुल सिंपल सा definition होगया, ठीक है, तो चलो, लिख लो इसको video pause करो और लिखो, video pause करके लिख लो, ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं, लिख लिए आपने, चलो, vector के बाद, अब definition आता है, scalar का, vector के बाद, definition किसका आएगा बच्चों, scalar का, लिख लिया होगा आपने, ठीक है, तो अब definition आया, scalar का, अब scalar के क्या हम लिखेंगे, स्केलर्स, तो, स्केलर्स, आर, दोज, फिजिकल, क्वान्टिटी, which have magnitude only, जिसके पास, सिर्फ क्या हो, magnitude only, generally, अब देखो, एक term मैं लिखूँगा, आप थो ध्यान देना, generally, they don't have, they don't have, direction, generally, उनके पास direction नहीं होता है, अब सवाव ये उठता है, बच्चे, मैंने generally सब कर्यूज क्यों किया, मैंने सिधा क्यों नहीं लिखा कि they don't have direction, देखो, अगर मैं generally नहीं लिखूँगा, और सिर्फ लिख दूँगा, they don't have direction, तो इसका मतलब ये हो जाएगा, कि मैं guarantee दे रहा हूँ, कि दुनिया में, universe में, एक ये ऐसी quantity नहीं है, जिसके पास कोई वी ऐसी scalar नहीं है, जिसके पास direction हो, सारे scalar के पास direction नहीं होते हैं, अगर मैं ये नहीं लिखता तो, लेकिन generally लिख देने से क्या हो गया, कि मैंने एक exception, एक अपबाद का जगह छोड़ दिया, जैसे हम अगर ये बोलते हैं, कि generally December में बारिष नहीं होती है, तो इसका मतलब ये हुआ, कि December में prior बारिष नहीं होती है, मतलब prior और generally का मतलब prior, लेकिन फिर भी मैंने probability छोड़ दिया, कि हो भी सकती है, एक आप दिन कभी कवा, लेकिन अगर मैं ये बोलू, कि December में बारिष नहीं होती है, अगर मैंने ये बोला December में बारिष नहीं होती है, तो यही चीज़ आप यहाँ पर देखो, कि generally they don't have deduction, तो अब तुम से कोई पूछे, क्या scalar के पास सिर्फ magnitude होता है, तो कोई येस, कोई पूछेगा deduction, तो को generally they don't have, मतलब कि उनके पास normally ये नहीं होता है, लेकिन exception इसका है, इसलिए हमने क्या लिख लिया, generally they don't have deduction, लेकिन इसका एक और character है, जो सब करेगा, तभी scalar है, and, देखो मैं क्या लिख रहा, and, they follow, they follow, algebraic, algebraic, mathematics, बच्चे, scalar के पास magnitude होता है, generally they don't have direction, सिर्फ magnitude होता है, और ये सबसे खास बात है, कि वो algebraic mathematics को follow करता है, वो किसको follow करता है बच्चों, algebraic mathematics को, वो किसको follow करता है, algebraic mathematics को, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, scalar, तो scalar के साथ, आप याद रखेंगे, magnitude भी नहीं होगा, और direction भी नहीं होगा, prior, अगर हो भी, तो भी वो algebraic mathematics को चुकी follow करता है, इसलिए उसका क्या नाम है, scalar, एक्जाम्पल देखते हैं, तो एक्जाम्पल के लिए देखो, बहुत सिंपल है, तो एक्जाम्पल में क्या-क्या हो जाएगा, mass, जिसकी बात हम लों बहुत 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 आज कर रहे हैं, mass हो गया, distance, distance, speed, speed हो गया, और क्या हो गया बच्चे, work, power, और सारी quantity है, energy, charge, अब ये 12 का भी दो-तिन एक्जाम्पल लिख देता हूँ, इलेक्ट्रिक फ्लॉक्स, इलेक्ट्रिक फ्लॉक्स, क्लियर है, potential energy, अलाकि energy लिख दिया था तो होई गया, तो इस तरीके से बच्चों, ये धेर सारे एक्जाम्पल से हैं, जो सिर्फ magnitude रखते हैं, direction नहीं रखते, और सीधी सी बात है, ये कौन से mathematics को follow करते हैं, algebraic mathematics को ये follow करते हैं, vectorial mathematics को follow नहीं करते, अब आपके दिमाग में एक बात आ रही होगी, ठीक है, अब आपके दिमाग में एक बात आ रही होगी, कि सर्ड ऐसा है कि कुछ quantity है ना, कुछ quantity आपने जब बोला कि ये, कि वो scalar है इसके बाब जो उनके पास deduction है, तो क्या इसकी कोई quantity है, तो इसका answer है yes, अब उस quantity के बादे में बात करता हूँ, तो पहले आप वीडियो pause करो, आप वीडियो pause करो और इसको इसको इक बाद लिख लो, ओके, तो बच्चों, अब देखते हैं हम लोग वो quantity कौन है, तो देखो, एक quantity है current, current, अब ये current क्या है, current के पास magnitude भी है, magnitude तो होगा ही, physical quantity इस magnitude भी होगा, और क्या है, direction भी है, direction कैसे है, तो तुमने पढ़ा होगा, 10th class में, it always flows opposite to direction of flow of current, sorry, electron, direction of flow of electron, electrons, ये electrons के direction के opposite flow होता है, जैसे माल लो ये wire है, याँ लो 10th class तुमने, अब इस wire में माल लो, electrons इदर flow हो रहे हैं, तो स्वाविक सी बात है, तुन्हें बताया गया था, कि electron धारा जो है, धारा current को धारा बोलते हैं, तो धारा जो है, electron के flow करने के opposite, तो अगर electrons इदर आ रहे हैं, तो automatically current आपका इदर जा रहा होगा, तो देखों, ये arrow बना के हमने दिखा दिया, current इदर जा रहा है, तो इसके पास magnitude भी है, direction भी है, but still, current जो है, वो क्या है, एक scalar quantity, current क्या है, scalar quantity है, क्यों भाई, because, because, it does not follow vectorial, vectorial mathematics, यानि कि ये triangle, ये जो है, vector होने के लिए क्या है, कि उसके mathematics को follow करना पड़ेगा, मतलब triangle of addition को follow करना पड़ेगा, ये follow नहीं करता है, ये क्या follow करता है, simple algebra, जैसे, example देखो, मान लो एक wire ऐसे, और दूसरी wire ऐसे junction बना हुआ है, clear, अब इधर से current आ रहा है, 3 ampere, और इधर से current आ रहा है, 4 ampere, अब देखो इन दोनों wires के बीच का distance आपका 90 degree है, distance बोलते है, angle 90 degree है, तो क्या इस angle को देखोगे, या सीधा 3 ampere, 4 ampere, जुड के बताओ ये I कितना होगा, बच्चे बताओ कितना होगा, तो तुमारा answer होगा सर, इसमें क्या बात है, I1 अगर आपका 3 ampere है, I2 आपका 4 ampere है, तो I जो होगा वो I1 प्लस, I2 होगा, very simple, सीधा है, I1 के जगे हम लोग क्या लिख देंगे, 3 ampere, I2 जग क्या लिख देंगे, 4 ampere, फाइनली ये कितना आ गया, 5 ampere, क्या अगर इस एंगल को हम चेंज करेंगे, मादो तार ऐसे के बजा है, अगर इस तार को हम ऐसे कर दें, अब बताना, कि अब अगर ये I1 है, ये I2 है, और इन दोनों के बीच का अगल 30 डिगरी है, तो बताना, I की वेल्यू कितनी होगी, अगर ये 3 ampere है, अगर ये, 3 और 4 है न, क्या मैं भी दिख रहा हूं, 7 ampere, तो 3 और 4 कितना हो जाएगा बच्चे, 7, क्योंकि 3 और 4 कितना होगा, 7, ये तो, क्या सिल्ली में स्टेप होगा में दे से, 3 और 4 कितना होगा बच्चे, 7, अगर मान लो, कि ये इस तरीके से हो, 3 ampere और 4 ampere, अगर एंगल क्या बना दे, 30 डिग्री का, तो तुम्हें क्या लगता है, कि अब आई का वैल्यू तुम कुछ और निखोगे, बिल्कुल नहीं निखोगे, अगर 90 है, तो भी, इसको आप लिख लिजे, अब बात करते हैं, लोग वैक्टर्स की, ठीक है ना, तो अब ये डेफिनिशन के बार, अब आजाओ वैक्टर्स पे, ठीक है, कल वाले वीडियो में, जब कल जो आएगा, उसमें मैं आपको तुम्हें आपको तुम्हें बारे ही बता दूँगा, कैसे किसी क्वांटिटी को देखने के बाद तुम्हें पता चलेगा, कि दिस इस वैक्टर्स ये कैसे पता लगेगा, तो बचसे देखो, जैसे मां लो, सबसे पहली बात, दो टाइप का रिपर्जेंटेशन बताएंगे, एक रिपर्जेंटेशन होगा सिम्बॉलिक, तो सबसे पहले हम लोग सिम्बॉलिक रिपर्जेंटेशन की बात करते हैं, सिम्बॉलिक, सिम्बॉलिक रिप्रेजेंटेशन, Symbolic Representation Symbolic Representation की बात करें अगर हम लो तो देखो इसमें क्या करना है तो Symbolic Representation में क्या करना है उस बात को समझो जैसे माल लो कि आपका Velocity अब ये भी लिख दिया Velocity अब मेरे को ये बताना कि ये Vector है तो you just have to put an arrow over the letter है ना जिसके उपर है आपने letter put कर दिया तो ये क्या हो गया Vector जैसे Force Vector है तो arrow लगा दिया Momentum Vector है तो क्या लगा दिया arrow लगा दिया समझ गहना अब ये arrow ना ये माश समझना कि Velocity इस direction में है एक बात समझ लो जैसे बहुर बच्चों को ये Confusion होता है कि सर ऐसे arrow का मतलब velocity इधर हो गया भाईया ऐसा है कि this is symbol अब जैसे कोई तुम advertisement देखते हो उसमें ऐसे आपको बना के लिखा वा रता है ऐसे लिखा वा रता है और आगे number और कुछ ने कुछ लिखा रता है तो इसका मतलब क्या ये phone थो रही हो गया ये phone का एक symbol है अब ऐसा नहीं कि आप जाके तुम button दबाने लोग और phone लग दियाएगा तो ये symbol है कि भया वैक्टर है तो ये arrow ऐसे है इसका मतलब है कि ये एक वैक्टर है इसका मतलब कभी ये मैं इसलिए बोला हूँ ना कि जब offline class में मैं पढ़ाता था तो उसमें कुछ बच्चों को ये confusion होता था कि इधर arrow का मतलब कही है velocity इधर तो नहीं जाना है इस इस जस्सिंबोल आप इस arrow को इधर भी दिखा सकते हो बद उसके उपर एक arrow होना चाहिए तो बच्चों वैक्टर को symbolic represent करने का सबसे आसान तरीका है कि आप उसके उपर एक arrow बना दो मालो वैक्टर A एक arrow हो गया है B एक वैक्टर है एक representation और है उसको हम लोग देखते हैं ठीक है बच्चों अब एक चीज और समझो कुछ वैक्टर जो हम लोग देखेंगे next class में वो special type का वैक्टर होता है उसका नाम होता है unit vector क्या होता है unit vector वैक्टर भी समझने का try मत करना यह कल वाले class में आपको समझ में आगा unit vectors ठीक है ना unit vectors वो वैक्टर होते हैं इनका magnitude 1 होता है इसके बादे में detail जानकारी कल मिलेगी लेकिन चुकि representation की बात चल रही है तो इसके बादे थोगा बात करते हैं माल लोग एक वैक्टर है माल लेते हैं कोई वैक्टर है c और यह unit vector है मतलब इसका magnitude 1 है तो इसको कैसे represent करेंगे बच्चे तो इसके ऊपर arrow देने के बजाए इसको टोपी पहना दो ऐसे कैप लगा दोगे तो यह क्या कर लाएगा unit vector तो normal vectors जो कि इनका magnitude 2, 4, 5, 6, 10 कुछ भी हो उनके लिए arrow का इस्तेमाल करेंगे और इसके लिए किसका यूज़ करेंगे कैप का किसका यूज़ करेंगे कैप का क्लियर होगे आपको चलो तो यह होगे आपका unit vectors तो यह होगया symbolic representation बहुत सिंपल है कोई दिक्कत नहीं है चलो अब एक बात करते हैं जैसे मान लो कि यह कोई वैक्टर यह है अब जब वैक्टर है तो फिलाल इसमें magnitude भी है और क्या है direction मेरे को न मन है कि इसका सिर्फ magnitude लिखने का मतलब वैक्टर को एक ऐसा काम करने का कि सिर्फ इसका क्या रहे magnitude सिर्फ तो हम लोग क्या करेंगे बच्चे तो एक हो हम लोग डाल देंगे mode में यह mode समझते हो यह mode mathematics का होता है mode जो होता है यह jacket की तरह है इसके अनदर कुछ भी रखोगे तो finally वो plus होके ही निकलेगा अगर plus रखोगे तो plus निकलेगा और अगर minus 2 भी रखोगे तो यह jacket उसको क्या कर देगा एक अपने तरफ से minus लगाके finally क्या कर देगा plus मतलब mod क्या करता है किसी भी quantity को जो quantity उसके अंदर रहती है उसको convert कर देता है किसमे plus में तो अब देखो यहाँ पर क्या किया हमने अगर किसी vector को यह jacket पहना दोगे तो बच्चे फिर क्या होगा यह jacket पहनाते के साथ यहाँ एक खास बात होगी जैसे यहाँ guarantee मिला plus होने का यहाँ vector को jacket पहनाने का क्या होगा कि इसका direction हो जाएगा गायब अब मतलब यह क्या हो गया यह सिर्फ only magnitude magnitude of vector a यह vector a का सिर्फ क्या हुआ magnitude तो किसी vector के सिर्फ magnitude को दिखाना है तो इसको mod में डाल दो और अगर तुम कचाते हो कि magnitude direction दोनों रहे तो आप ऐसे लिखो magnitude में डालना है तो mod लगा दो से clear है अब एक बात सोचो कि तुम कहोगे कि सर इसके magnitude को दिखाने के लिए यह mod ही क्यों लगाना पड़ा मेरे को mod लगाने का क्या फर्क पड़ा तो सुनो यहां से एक बात समझ में हमको आती है यहां से सुनना यह बात हमेशा काम आएगा कि इत मेंस इसका अर्थ हुआ बच्चे इत मेंस magnitude of vector vector is always positive मतलब की positive ऐसे plus का sign दिया मतलब क्या हो गया positive इसका मतलब यह हुआ it means magnitude of vector is always positive vector की magnitude क्या होगी positive vector की magnitude क्या होगी बच्चों positive किसी भी हाल में क्या होगी positive क्लियर हुआ तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चे कि अगर कल को बोले कोई जैसे तुमको बोल दें से कि velocity is equal to minus 2 meter per second अब तुम कहोगे कि sir minus 2 meter per second का क्या मतलब हुआ तो इसका मतलब यह हुआ कि velocity का magnitude होता है 2 meter per second और यह minus sign जो है आगे this is for direction की पार्ट की जो है वो negative x-axis में जा रहा है मतलब कि अगर vector minus 2 meter per second है अगर velocity minus 2 meter per second है तो यह समझना होगा जब इसके magnitude की बात करोगे तो mod में डाल दोगे mod में जैसे ही डाल दोगे minus गाय हो जाएगा तो magnitude तो हुआ 2 लेकिन यह minus sign क्या बता रहा है कि particle is moving towards negative x-axis particle किदर जा रहा है negative x-axis में यानि यह minus magnitude के साथ नहीं है वो magnitude के साथ नहीं है बलकि वो क्या दिखा रहा है vector का deduction clear होगे बच्चों तो इसलिए इस बात को समझो कि vector के magnitude को दिखाने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं मौड का ठीक है ना तो जब भी vector मौड में डिखाज डाला वर रहे तो आप समझ जाओ कि वो magnitude है एक और इसका representation है वो ही यूज होता है जैसे मालो कि यह vector है इसको आपने मौड में डाल दिया तो क्या मिला सिर्फ तुमको magnitude of a अब क्या है कि इसको तुम चाहो तो सिर्फ ऐसे भी लिख सकते हो आपको ना arrow भी हटा दो और मौड भी हटा दो तो सीधी सी बात है देखो फिर से confuse मत होना अगर vector के उपर arrow है तब तो यह vector हो गया मौड में डाल दिया तो केबल magnitude है एक काम और कर सकते हो मौड को भी हटा दो arrow को भी हटा दो सीधा क्या लिख दो यह आई बास समझ में तो इस तरीके से vectors को लोग क्या कर सकते हैं represent symbolic अभी symbolic representation है ओके यह vectors का symbolic representation है समझ गए ना और यह भी खास हम लोग जाने क्या कि vector का magnitude होता है वो always positive होता है ठीक है बच्चों तो आज तो introduction था कल real class होगा कल आपको मैं पढ़ाऊंगा जैसे इसका symbolic representation कल मैं इसका graphical representation vectors का angle vectors का type कल धेर सारी बाते होंगी इसी time पे ठीक है आज introduction था कल से हों लोग इसको आगे और बढ़ाएंगे समझके बच्चे तब तक आप अच्छे से लिखिए और notes ज़रूर बनाईएगा notes ज़रूर बनाना है ठीक है ना क्ट बढ़ाएंगे?